सिनाव सिख्थ समीज दी रेशो ओफ एज ओफ आभा एंड हर मदर इस टू रेशो फाइव एड दे टाइम ऑफ आबास बर्थ हर मदर इज वस 27 इस तो आज को उनके एज क्या होंगे देखो क्या बता है कि इनके एक्जर्ट लेज हम लोको पता नहीं है लेकिन रेशो दिया ह तो इस टू 5 आभा और उसके मम्मी का आज का जो प्रेजेंट एज है उसका रेशो ये टू येज है और कंडिशन क्या बताहिए जब आभा का जनम हुआ था आभा का जनम हुआ तब मम्मी की एज टे 27 इस तब ममी की एज का जो बीस देख समझ मैं थो क्या खरना बढ़ार म common multiple support x ले हम लोग ने, common multiple ले है x, तो आभा का age क्या होगा, 2x और मम्मी का क्या होगा, 5x, तो यह condition क्या है, ratio 2 is to 5, okay, so 2x और 5x, क्या बता है कि, जब आभा का जनम होगा था, तब मम्मी का age 27 था, तो क्या करोगे, मम्मी के आज के age में से, आभा का age माइनस करो, 5x माइनस 2x इक 3x is equal 27, then x is equal to 27 divided by 3, x is equal to 9, common multiple क्या आया है, 9 आया है, तो इसे हम लोग आभा का आज का present और इसके मम्मी का भी age हम लोग find कर सकते, that is, आभा's present age 2x is equal to 2 into 9, it is 18 years, mother's present age 5x is equal to 5 into 9, 45 years, and therefore, आभा's present age 18 years, and mother's age 45 years, got it everyone, देखो, let the number of years, उसके पाद, number 7, this is question number, 7, question number 7 is, present age of Vastala and Sara are 14 years and 10 years, आज देखो, Vastala का आज का आज का आज का आज का है 14 आज का है 14 आज का है 10 years, after how many years, the ratio of their age will become 5 to 4, कितने साल के बाद उनके age का रेशो होगा, 5 ratio 4, समझ में, आज का आज का है 14 आज 10 है, तो कितने साल के बाद इनका रेशो 5 to 4 होगा, देखो इसमें क्या आज का रेशो, let the number of years for which the ratio of their age will be 5 to 4 be x, x साल के बाद, क्या होगा, x साल के बाद इनका age क्या होगा, 5 to 4, ratio क्या होगा, 5 ratio 4, तो present age का इसे निकाल होगे तुम लोग, 14 प्लस x और सारा का 10 प्लस x, okay, sorry, after x years, not present, after x years, after x years, बस्तल का age का होगा, 14 प्लस x और सारा का होगा, 10 प्लस x, according to given condition, क्या बता है, 14 प्लस x, divided by 10 प्लस x is equal to 5 upon 4, 14 प्लस x upon 10 प्लस x is equal to 5 to 4, cross multiply क्या, 4 इंटो 14 प्लस x is equal to 5 इंटो 10 प्लस x, तो 56, 4, 14 प्लस 56 प्लस 4 इंटो 4 x is equal to 5 इंटो 50 प्लस 5 x, 50 में से, sorry, 56 में से 50 को मैनस किया, और यह पर 5 में से 4 x मैनस किया, 5 x मैनस 4 x, x, 56 मैनस 56, 6, so after 6 years, ratio of present age, ratio of age of, वस्तला एं सारा भी, 5 to 4, मतलब आज से 6 सल के बाद, आज से 6 सल के बाद, इनका जो ratio होगा, रेशो होगा, 5 to 4, है समझ में, के, 6 instead of 2, after 6 years, okay, बाद, see now, last question is, the ratio of present earth of혼u and her mother is, 2 to 7, after 2 years, the ratio of their age will be 1 is to 3 what is the Rehana's present age देखो Rehana उसकी मम्मी का जो age उसका ratio का है 2 is to 7 क्या रुषिद है 2 is to 7 दो सल के बाद ratio क्यों होगा 1 is to 3 after 2 years क्या होने वाला है 1 is to 3 तो Rehana का आज का है हमें ढूंडना है मम्मी का नहीं क्या गाना है Rehana का age ढूंडना है let the common multiple be x so Rehana का present age क्या होगा 2x और मम्मी का क्या 7x after 2 years कैसे करोगे after 2 years Rehana's age 2x plus 2 और मम्मी का क्या होगा 7x plus 2 condition में क्या बाद है कि यह जो दो सल के बाद जो उनकी age है उसका ratio क्यों होगा 1 is to 3 1 upon 3 cross multiply 3 into 2x plus 2 is equal to 1 into 7x plus 2 3 to the 6x plus 6 is equal to 7x plus 2 2 यहापे minus होगे 6x यहापे minus होगे so 6 minus 2 is equal to 7x minus 6x and x is equal to 4 7x minus 6x 6 minus 2 4 तो Rehana का present age क्या होगा 2x is equal to 2 into 4 8 years आया समझ में मतलब Rehana का आज का age क्या है 8 years 8 साल के हो 2 साल के बाद कितना होगा समझ में राइड डाउन